आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ सनमाइका फूलने के ऊपर अपने विचार। सनमाइका फूलने के कारण है सर्दियों के मौसम में, नंबर एक कारण है सर्दियों के मौसम में फ्लश डोर और सनमाइका में बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होना। नंबर दो कारण है सनमाइका का बैंड होना, डबक होना। और नंबर तीन कारण है फेविकोल के नीचे कचरा आ जाना। और नंबर चार का कारण है एक जैसा फेविकोल नहीं लगाना। नंबर पाँच का कारण है फेविकोल की स्ट्रेंथ कम होना, ताकत कम होना। नंबर छः का कारण है फेविकोल को कंघी से न लगाना। नंबर सात का कारण है टेप को दूर दूर लगाना। और नंबर आठ का कारण है अच्छी तरह से रगड़ाई नहीं करना। और नंबर नौ का कारण है फ्लश डोर बीनियर गर्जन कोर का नहीं होना, प्लेन चिकना सा होना। और नंबर दस का कारण है सनमाइका लापरवाही से लगाना। तो कारणों को हमने जान लिया, दस कारण थे, तो हम अब कारणों के बारे में चर्चा करते हैं। सर्दियों के मौसम में फ्लश डोर में सनमाइका में बहुत ज़्यादा नमी या मॉइस्चर होता है, तो उसके लिए हम सोल्यूशन अपना सकते हैं। अप, अपना हीटर वगैरह लगा सकते हैं उस कमरे में जिसमें सनमाइका लगाते हैं, और वहाँ पर गर्मी को बढ़ावा दे सकते हैं, गर्मी थोड़ी सी पैदा कर सकते हैं, लकड़ी वगैरह जला सकते हैं, और कंघी अपने से बना सकते हैं अच्छे से। सनमाइका में डबक होने का, डबक होने वाला ये है कि भाई सनमाइका में कई बार डबक होती है, ऊपर को उठती है, तो उसकी जगह पे हम सनमाइका जब लगा रहे हैं, टेप लगाते हुए हमारे को एक बोर्ड का टुकड़ा या बड़ा टुकड़ा या कोई बोर्ड ही रख लेना चाहिए और फिर टेप लगानी चाहिए उसके ऊपर, तो हम उन डबकों से भी काफ़ी हद तक बच सकते हैं। और सनमाइका के ऊपर फेविकोल लगाकर और बोर्ड पर ना लगाकर भी डबकों से थोड़ा बहुत बच सकते हैं। फेविकोल के नीचे कचरा तो वो तो हाथ से महसूस होता है, जब कारपेंटर हो तो हाथ से पूरे में आपको फेर के देख लेना चाहिए कि भाई कचरा तो नहीं है, यदि कचरा है तो उसे निकाल दें। कितनी भी सावधानी कर लें, कई बार कचरा आ जाता है तो उसे निकाल दें तो काफ़ी हद तक चांस कम हो जाता है। फेविकोल को एक जैसा न लगाना, वो तो आँख से दिख ही जाता है, जब फेविकोल एक जैसा नहीं लगेगा। वैसे कंघी से लगाते हैं तो फेविकोल एक जैसा ही लगता है। फेविकोल की स्ट्रेंथ कम होना, तो भाई फेविकोल आजकल एस एच वाला जो फेविकोल आता है वो थोड़ा कमज़ोर आने लगा है, उसकी जगह पे मरीन ले सकते हैं, या फिर एक बबल फ्री फेविकोल आता है, फेविकोल हाइपर, उस फेविकोल को लिया जा सकता है सनमाइका लगाने के लिए, तो उसके अंदर स्ट्रेंथ अच्छी होती है।
और कंघी से तो लगाना ही चाहिए हमारे को। छठा कारण था कंघी से न लगाने वाला, क्योंकि हम बगैर प्लेन किसी सनमाइका से लगाते हैं तो कंघी से थोड़ा एक जैसा लग जाता है, उसमें एक जैसा नहीं लग पाता। और टेप को हमारे को पास पास लगाना चाहिए, एक एक इंची का गैप दे सकते हैं टेप के अंदर। और अच्छी तरह से रगड़ा हमें मारना ही चाहिए। रगड़ा मारेंगे तो हमारा बहुत चांस कम होगा। फ्लश डोर का बीनियर कई बार चिकना होता है तो वो तो हमारे को देख के ही लाने चाहिए बीनियर, अच्छी क्वालिटी के बीनियर होने चाहिए। और लापरवाही से सनमाइका लगाना तो एक सबसे प्रमुख कारण होता ही है। लापरवाही करेंगे तो सनमाइका फूलने के चांस होते ही हैं। तो मेरे इन दस बातों को फॉलो करके और ध्यान देकर सनमाइका लगाओ तो काफ़ी आसानी होगी। और आपसे यही कहूँगा, जय हिंद।